जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है याकूब की पत्री, उसका पहला अध्याय और उसका उन्नीसवां और बीसवां वचन। वचन कहता है, हे मेरे प्रिय भाइयों, ये तो तुम जानते ही हो, अतः प्रत्येक व्यक्ति सुनने के लिए तो तत्पर, बोलने में धीरजवंत और क्रोध करने में धीमा हो, क्योंकि मनुष्य का क्रोध परमेश्वर की धार्मिकता का निर्वाह नहीं कर सकता। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा वचन अद्भुत है, तेरा वचन सिद्ध है। यहां पर हमें वचन बताता है कि इंसान जिन विचारों के साथ जीता है उसमें क्रोध एक अंग है, और अगर हम क्रोध के साथ अपने जीवन को जिएंगे तो हम यीशु की धार्मिकता का निर्वाह नहीं कर सकते। यीशु की धार्मिकता क्या है? यीशु की धार्मिकता में पवित्र आत्मा है, पवित्रता के संग रहना है, यीशु की उपस्थिति का होना है। हालेलुया। उस प्यार का होना है जो परमेश्वर ने हमारे लिए दिया है। अगर हमारे अंदर क्रोध बढ़ जाएगा, अगर हमारे अंदर क्रोध रहेगा, तो हम यीशु मसीह की धार्मिकता को खो देंगे। और मसीह के लिए यीशु मसीह की धार्मिकता का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास यीशु मसीह की धार्मिकता नहीं है तो आप मसीहत के जीवन को नहीं निभा पाएंगे। उस मसीह जीवन को निभाने के लिए ही परमेश्वर ने अपनी धार्मिकता दी है, और वो भी क्रूस पर आदान प्रदान के साथ। जब हमने पाप किया और हमने जब यीशु मसीह को जाना और नतमस्तक करके जब हमने पश्चाताप किया, तो हमारे पापों को क्रूस पर यीशु मसीह ने लिया और अपनी धार्मिकता हमें दे दी। वो धार्मिकता हमारे साथ हमेशा रहे। इसीलिए इफिसियों छः के छः का सत्रह में, छः का चौदह में पौलुस ने ये हिदायत दी है कि अतः सत्य से अपनी कमर कसकर धार्मिकता की झिलम पहन लो। अगर आप धार्मिकता की झिलम पहनेंगे तो शैतान के आग के तीर हम पर वार नहीं कर सकेंगे। शैतान हमारे जीवन में कोई काम नहीं कर सकता है अगर हमने धार्मिकता को पहना हुआ है, अगर हमने धार्मिकता का कवच ओढ़ा हुआ है, क्योंकि धार्मिकता एक झिलम के रूप में हमारा हमारे जीवन में काम करती है और धार्मिकता को चलाने वाला पवित्र आत्मा हमारे साथ है। इसलिए उस आत्मा के द्वारा हम अपने जीवन को चलाएं। कोई भी परिस्थिति, कोई भी स्थिति हमारे जीवन में आ जाए, हम परमेश्वर की धार्मिकता को अपने अंदर से जाने ना दें। इसलिए वचन कहता है कि मनुष्य के क्रोध करने से, मनुष्य अगर शाम तक क्रोध करेगा, इफिसियों चार का छब्बीस और सत्ताईस कहता है, क्रोध तो करो लेकिन पाप मत करो।
और शाम होने तक अपने क्रोध को मिटा डालो, भूल डालो, नहीं तो शैतान आपके जीवन में काम करेगा। इसलिए मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरी बहन, क्रोध तो करो लेकिन पाप मत करो। हमें पाप नहीं करना है, लेकिन अगर क्रोध आप में बना रहेगा तो पाप आएगा। क्रोध आप में बना रहेगा तो यीशु की धार्मिकता आपके अंदर से चली जाएगी, वो निर्वाह नहीं कर पाएगी। इसीलिए परमेश्वर ने कहा है कि हम प्रेम से एक दूसरे के साथ रहें। क्यों कहा है? क्योंकि परमेश्वर प्रेम है। पहला यूहन्ना चार का सात और आठ कहता है कि प्रियो, हम आपस में प्रेम करें, क्योंकि प्रेम परमेश्वर से है। प्रत्येक जो प्रेम करता है परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है और परमेश्वर को जानता है। वो जो प्रेम नहीं करता परमेश्वर को नहीं जानता, क्योंकि परमेश्वर प्रेम है। Hallelujah, praise the Lord. तो हमें परमेश्वर की आज्ञा को मानते हुए परमेश्वर के प्रेम को अपने जीवन में रखना है। और परमेश्वर का प्रेम हमारे अंदर कब आता है? जब यीशु की धार्मिकता आती है। वो धार्मिकता हमें जीना सिखाती है, वो धार्मिकता हमें प्रभु के चरणों में रहना सिखाती है, वो धार्मिकता हमें वचनों को ग्रहण करना सिखाती है, वो धार्मिकता हमें प्यार करना सिखाती है। वो प्यार जो यीशु मसीह ने हमसे किया था, वो प्यार जो यीशु मसीह का हम में है। तो दोस्तों, मेरी बहन, उस प्यार को हम अपने अंदर से ना जाने दें, क्योंकि वो प्यार सबसे अहम है। यीशु मसीह ने क्रूस पर बलिदान क्यों किया? ताकि हम उस प्यार को जानें, हम उस प्रेम को जानें और उस प्रेम को दुनिया के साथ बांटें और दुनिया को बताएं कि सच्चा प्रेम क्या है, प्रेम किसे कहते हैं, प्रेम की परिभाषा क्या है। लोग स्वार्थ को प्रेम समझते हैं, लोग पैसे को प्रेम समझते हैं, लोग अपने ऊंचे स्थान को प्रेम समझते हैं। नहीं दोस्तों, नहीं। प्रेम इसमें है कि हम एक दूसरे के लिए त्याग करें। प्रेम इसमें है कि हम परमेश्वर के लिए काम आए, परमेश्वर की योजनाओं के लिए काम आए, परमेश्वर का भोजन, परमेश्वर का वचन हमारे जीवन में, जीवन में बोझ बनकर रहे। यीशु मसीह ने अपने चेलों से क्या कहा कि मेरा भोजन मेरे पिता की इच्छा है, उसकी जो इच्छा है वही मेरा भोजन है। Praise the Lord. इसलिए क्यों है? क्योंकि यीशु के अंदर अपने पिता के लिए प्रेम था। वो प्रेम जब तक यीशु मसीह धरती पर रहे, वो प्रेम सदा बना रहा। वो प्रेम एक पल के लिए भी कम नहीं हुआ। Praise the Lord. फारसियों ने, यूनानियों ने, सदूकियों ने ईर्ष्या की, नफरत की, यीशु मसीह को मारना चाहा, लेकिन परमेश्वर का प्रेम यीशु मसीह में बना रहा। इसीलिए परमेश्वर की धार्मिकता यीशु मसीह के साथ रही और उस धार्मिकता के अनुसार यीशु मसीह चलते रहे। तो दोस्तों, हम भी यीशु की धार्मिकता के अनुसार चलें और हमारे अंदर आपस में एक दूसरे के लिए प्रेम बना रहे। कोई भी शैतान चाहता है कि हम उस प्रेम को निकाल दें। शैतान हमारे जीवन में कड़वाहट लेकर आएगा, शैतान हमारे जीवन में नफरत लेकर आएगा, संदेह लेकर आएगा, शैतान चाहेगा कि हम एक दूसरे पर भरोसा ना करें, हम शक करें, हम संदेह करें, हम डाउट करें, लेकिन परमेश्वर का प्रेम हमें बताता है कि हम एक दूसरे पर भरोसा करें। परमेश्वर का प्रेम हमें बताता है कि हम एक दूसरे के लिए जिएं, क्योंकि हम एक ही परमेश्वर की, एक ही पिता की संतान है और उसके संतान बनकर हम इस धरती पर रहें, क्योंकि अंतिम समय है। यीशु कभी भी आ सकता है और हमें यीशु के साथ अपने घर जाना है, अपने पिता से मिलने के लिए। यही हमारा लक्ष्य है, यही हमारी मंजिल है और यही हमारा ध्येय है। हालेलुया। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, आज का दिन पवित्र है। परमेश्वर हम सबको वो बुद्धि दे और हमारे अंदर वो शक्ति पैदा करता कि हम तेरी धार्मिकता को ना जाने दे। कोई भी एहसास, कोई भी विचार, कोई भी हमारे अंदर ऐसी बात ना हो कि हम तेरी धार्मिकता को खो दें। पिता परमेश्वर, सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ और धन्यवाद देता हूँ। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।